नमस्कार दोस्तों मेर नामे प्रनाय आप सब लोगों को बहुत बहुत स्वागत करता हूँ एक और नहीं एक्साइटिंग वीडियो में आज इस वीडियो में मैं आपको एक बड़िया सा डाटा केबुल को अन्बोक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ वो केबुल जो है यह है MI Micro USB Braided Kevlar केबुल है दोस्तों नाम तो बहुत बड़ा है और इसमें आपको काफी सार स्पेसिफिकेशन्स देखने को मिल जाएंगे और यह केबुल जो है काफी स्ट्रोंग है दोस्तों और इस वीडियो में मैं आपको इस केबुल का एक strength test भी करके दिखाने वाला हूँ वो strength test के पेले इस cable को जो है unboxing करते है और इस box से आम को क्या-क्या contents देखने को मिल जाएंगे वो चलिए देखते हैं मेरे साथ यानि PR tech के साथ तो दोस्तों ये रहा cable का box तो चलिए unboxing शुरू करते हैं मेंली आपर आपको उपर देखें में तो माइक का लोगो देख सकते हैं उसके साइड में आपको माइक्रो येस्बी ब्रेलेड केवल आर केवल आर केवल आप देख सकते हैं उसके नीचे आपको स्ट्रांग एंड स्टेडी केवल लिखा गया है साइड में बड़ी ऐसा टैग दिया गया है इनोवेशन फर एब्रिवन और इस बॉक्स के उपर आपको मेंली तीन की फीचर देखने को मिल जाएंगे जैसे कि ये केवल जो है है 100 cm long है अप टू ये फास्ट आजिंग कर सकते है इस केवल को यूज करके आप फास्ट डाटा ट्रांसफर भी कर सकते है इस केवल में आपको दो कलरी वेरियंट्स देखने को मिल जाएंगे ब्लाक एंड रेड ये हमारा जो है रेड कलर का वेरियंट है दोस्तो और टोटल के बैक से डाएंगे तो बॉक्स के पीजे तरफ आएंगे तो या पर आपको प्रॉडक्ट नेम प्रॉडक्ट मॉडल और नेट कॉंटिटी ये सब कुछ डीटेल से आप अप देख सकते हैं अपना कलर वेरियंट भी अप देख सकते हैं या आप अप अब देखेंगे तो या पर अप MRP जो है 299 लिखा गया है तो इस तरह टोटल इंफोर्मेशन जो है बैक की तरफ से आप जान सकते हैं दोनों साइट्स में केबूल का नाम लिखा गया है या आप अप देख सकते हैं तो चलिए ये सिल्ल को जो है ब्रेक करते हैं इस तरह तो हमारा सिल तो ओपन चैबल काफि बढ़िया कलर से आता है और केबल के ओपर आपको MI का टैक देखने को मिल जाएगा और उसके साइड में ही मुले तो उसका पीछे आपको दूसरा इंफोर्मेशन देख सकते हैं केबल जो है बढ़िया कलर से आता है काफि तिक कलर का रिट कलर है दोस्तो और य केबल है और यह mainly दोनों ends में आपको extra tough joints देखने को मिल जाएंगे जैसे कि आप यह आपर bend होके cut होने का chances जो है इस cable में नहीं मिलते है और यह आप आप देख सकते हैं दोनों ends जो है काफी tough material से बना हुआ है दोस्तों आप आप देख सकते हैं और एक main विशेश बात यह है कि यह mainly tangle free है आप यह किसी भी तरह यूज़ करो यह cable जो है काफी safe रहेगा यह mainly इसका multilayer protection के साथ यह cable जो है without any damage safe रहेगा दोस्तों यह आप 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 focus करके देखेंगे तो आप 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 देख सकते हैं काफी बढ़िया material से बना हुआ है mainly multilayer protection system को यूज़ करके यह cable जो है 480 mbps तक है दोस्तों easily एक device से दूसरे device तक अपना data जो है fastly transfer कर सकते हैं तो दोस्तों cable unboxing तो आप देख चुके है अब बात करते हैं इसका strength के बारे में तो दोस्तों mainly Xiaomi company कहता है कि इस cable को यूज़ करके आप 50 kg का maximum payload जो है उपर उटा सकते हैं जी हा दोस्तों और यह cable जो है without any damage safe रहेगा तो इसे test करने के लिए हम एक चोटा सा strength test करेंगे इस test को perform करने के लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ एक bucket full of water को use करके उस handle को इस cable को use करके उस bucket को जो है हम उपर उटाएंगे तो यह safe रहेगा की नहीं तो चलिए देखते है test को perform करते है तो चलिए शुरू क करते है तो दोस्तों strength test करने से पहले एक regular test करते है बोले तो power supply को रगा के यह currently work कर रहा है के चलिए देखते है यह रहा मेरा phone तो यह perfectly charging हो रहा है दोस्तों तो चलिए cable को use करके bucket को उपर उटाते है strength test शुरू करते है तो यह रहा मैं इस तरह ले रहा हूँ cable और यह bucket full of water में में लीस में bucket में अंदर जो है 25-30 लीटर से फिल हुआ है तो इसे handle में लगा के ऊपर उटाते है तो चलिए उटाते है 3-2-1 यह आप आप देख सकते है यह आराम से उट गया है दोस्तों यह cable के साथ आप आपको देखने को मिल जाएगा तो एक और बार उटा के देखते है तो यह रहा इजिल उट गया है जोस्तों अपना strength test को जो है यह easily pass हो गया है कि आप आप देख सकते हैं यह pass हो गया के नहीं यह confirm करने के लिए एक और बार power supply को लगा के देखते हैं तो यह रहा power supply को लगाया है अपना phone को जो है में connect करना है यह आप आप देख सकते हैं यह perfectly अपना strength test जो है यह पास हो गया है यह correctly work कर रहा है तो दोस्तों यह रहा वो cable अपना strength test को जो है यह easily pass हो गया है और यह 50 kg का load जो है असानी से उटा सकता है तो दोस्तों यह रहा वो cable काफी मजबूत और strong cable है दोस्तों इसमें आपको multi layer protection आपको देखने को मिल जाएगा और दोने ends में आपको extra tough joints देखने को मिल जाएगे इस cable में आपको ends के ऊपर इस तरह bend होके cut होने का chances जो है नहीं मिलते है और यह mainly tangle free भी है तो दोस्तों काफी कमाल का cable है दोस्तों आप किसी भी तरह यूज़ कर सकते है यह बिलकुल safe रहेगा और इस cable को यूज़ करके आप 480 mbps rate के साथ अपना speed को यूज़ करके अपना data जो है एक device से दूसरे device तक share कर सकते है ट्रांसफर कर सकते है और यह mainly fast charging को भी support करता है तो दोस्तों काफी कमाल का cable है दोस्तों इसके buy करना चाते हो तो मैं नीचे description में link दे चुका हूँ वह पर जाके follow करके इस product को जो है buy कर सकते है काफी कमाल का product है दोस्तों यह रहा मेरा full review about my micro USB cable आशा कर तो आपको यह वीडियो पसंद आए होगी आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए और ना डिसले कीजिए शेर कीजिए अपना फ्रेंज और फ्रेंज अन् फ्रेंड निम्बर के साथ और सब्सक्राइब कीजिए फमों टेक अप्डेज के लिए तब तक मैं ह आपका प्यार साइनिंग आउट